डाउटनट पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am के फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप।
हेलो गाइस, तो हम पढ़ रहे थे अपना chapter transport in plants. Okay, last video में हमने क्या स्टडी करा था कि मूवमेंट जो होता है प्लांट्स का वो किस वजह से होता है। तो रूट प्रेशर हमने समझा था। ओके, फिर हमने समझा था क्या, ट्रांसपिरेशन पुल। अब ट्रांसपिरेशन पुल के लिए हमने इसमें एक थ्योरी समझनी थी, वो थी क्या, cohesion tension transpiration pull theory. लेकिन इस थ्योरी को समझने से पहले हमें क्या पता होना चाहिए था कि ट्रांसपिरेशन बेसिकली होता क्या है। तो हमने पूरा ट्रांसपिरेशन समझा था। ओके, फिर देखा था कौन कौन से फैक्टर्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, गार्ड सेल्स जो होते हैं ये अपनी ओपनिंग और क्लोजिंग कैसे करते हैं, वो सब कुछ कवर कर लिया था। तो अब हम आते हैं फाइनली अपनी इस थ्योरी पे। ओके, इसका नाम क्या है, cohesion tension transpiration pull theory. अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यही आता है कि जो थ्योरी थी ये दी किसने थी। ओके, तो हमारे दो साइंटिस्ट थे, डिक्सन एंड जॉली, इन्होंने दिया था ट्रांसपिरेशन थ्योरी। अब इसमें देखो हमें तीन टर्म्स पढ़ने हैं। सबसे पहले क्या, कोहेशन क्या होता है, एडेशन क्या होता है और सरफेस टेंशन क्या होता है। क्यों? क्योंकि ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं वाटर की, ये हेल्प करती हैं जाइलम के सैप को ऊपर मूव करने में या असेंट करने में। तो देखो सबसे पहले कोहेशन। कोहेशन क्या होता है अपना, mutual attraction between water molecules. अब मान लो यहाँ पे अपना जाइलम है, ठीक है, इसके अंदर क्या होंगे, वाटर मॉलिक्यूल्स होंगे, वाटर का पूरा कॉलम होगा। हम ब्लू कलर से बनाते हैं तो यहाँ पे पूरा वाटर का कॉलम होगा, ठीक है। तो जो वाटर के कॉलम्स में एच टू मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं, उनके आपस में बीच में अट्रैक्शन होता है, आपस में ही एच टू मॉलिक्यूल्स के बीच में, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, कोहेशन कहते हैं। एडेशन क्या होता है कि इन वाटर मॉलिक्यूल्स का जाइलम की वॉल से जो अट्रैक्शन होता है, ठीक है, attraction of water molecules to polar surfaces, जैसे कि वॉल ऑफ ट्रैकरी एलिमेंट्स, यानी कि जाइलम और ट्रैकीड्स के साथ जो उनका अट्रैक्शन होता है उसको हम क्या कहते हैं, एडेशन कहते हैं। तीसरा है अपना सरफेस टेंशन। अब सरफेस टेंशन बेसिकली क्या है, वाटर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं मोर टाइटली, किसमें, लिक्विड फेज में, देन इन गैसेस फेज। तो बेसिकली सरफेस टेंशन क्या हो गई, एबिलिटी हो गई of water molecules to attract each other, ठीक है, दैट्स इट। अब ये जो तीनों प्रॉपर्टीज है, कोहेशन हो गया, एडेशन हो गया, सरफेस टेंशन, ये हमारे वाटर को, ये कह सकते हैं जो वाटर का कॉलम जाइलम के अंदर होता है उसको प्रोवाइड करता है हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ, ठीक है। अब टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या हो गया, ability to resist a pulling force, यानी कि इससे जो अपना ये वाटर कॉलम यहाँ पे बना है, ये पूरा का पूरा जो वाटर कॉलम बना है ये ब्रेक नहीं होता, ठीक है, हमेशा इंटैक्ट रहता है। साथ ही साथ इन तीनों की वजह से क्या मिलता है, हाई कैपिलरिटी। कैपिलरिटी का मतलब क्या होता है, ability to rise in thin tubes. अब ट्रैकीड्स और वेसल्स जो होते हैं जाइलम के अंदर, बेसिकली ये ट्यूब्स लाइक सेल ही होते हैं और इनके अंदर अपना क्या होता है, असेंट होता है जाइलम सैप का, ठीक है। तो कैपिलरी मूवमेंट कहते हैं जब वाटर का मूवमेंट अगेंस्ट ग्रेविटी होता है, क्योंकि आपको पता है ग्रेविटी नीचे है और इनके अंदर वाटर जो है अपना मूव कर रहा है ऊपर, किस वजह से? ट्रांसपिरेशन की वजह से, ओके। और कैपिलरी मूवमेंट में कुछ हेल्प कौन कर देता है? ट्रैकीड्स और वेसल्स का स्मॉल डायमीटर भी। तो ये बेसिकली इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस क्या याद रखना है, इन तीनों फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को याद रखना है। ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रोवाइड करते हैं हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ और हाई कैपिलरिटी। अब इससे हमें क्या पता लगा कि वाटर का कॉलम जो है वो ब्रेक कैसे क्यों नहीं करता, ठीक है। अब हम देखेंगे क्या कि वाटर का कॉलम जो ये बना है ये ऊपर कैसे मूव करेगा। तो आपको देखो एक प्रोसेस का नाम पता होगा, फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस जो होता है उसको चाहिए होता है क्या? वाटर। वहाँ पे क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, प्लस वाटर और सनलाइट की प्रेजेंस में ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं? ग्लूकोज। तो अब जो ये वाटर है ये लीफ के पास पहुँचता कैसे है? क्योंकि फोटोसिंथेसिस लीफ में ही होगा। फोटोसिंथेसिस के लिए क्या चाहिए? क्लोरोप्लास्ट चाहिए, और वो लीफ के पास ही प्रेजेंट होते हैं, तो वहीं पे होगा। तो अब ये कौन सा ऐसा फोर्स है जो वाटर को मूव करता है या करवाता है लीफ के पास, ठीक है, या कैसे मूवमेंट होता है, ये हमें समझना था। तो अब इस चीज़ को हम समझते हैं। देखो होता क्या है कि वाटर जो है अपना ड्यू टू ट्रांसपिरेशन इवेपोरेट करता है, जाता किसके लिए? फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है। लेकिन अब एक चीज़ और समझ लो कि जो 100% वाटर लीफ के पास पहुंचता है उसमें से सिर्फ 1% ही फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ होता है, बाकी का ऑलमोस्ट 99% का क्या हो जाता है? ट्रांसपिरेशन, ठीक है। तो अब गया वाटर किसके लिए था? फोटोसिंथेसिस के लिए गया था, लेकिन वहाँ पे ट्रांसपिरेशन भी हो रहा है। तो जैसे ही वाटर इवेपोरेट करता है किसके थ्रू? स्टोमेटा के थ्रू। तो एक थिन फिल्म होती है वाटर की जो कंटिन्यूस होती है ओवर द सेल, ठीक है। और वो कंटिन्यूस कहाँ तक होती है? लीफ से लेके जाइलम तक। इसको भी हम डायग्राम में भी समझेंगे, लेकिन आप ये समझ लो कि स्टोमेटा से लेके जाइलम के कॉलम तक एक कंटिन्यूस वाटर की फिल्म होती है। तो जैसे ही स्टोमेटस के थ्रू वाटर अपना इवेपोरेट कर जाता है, ओके, तो अपना जो वाटर पोटेंशियल होता है कहाँ पे? स्टोमेटा वाले एरिया में वाटर पोटेंशियल यहाँ पे कर जाता है डिक्रीज। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स कम हो गए। दूसरी बात, कुछ amount of water vapours directly atmosphere में डिफ्यूज कर जाते हैं, कहाँ से? सबस्टोमेटल कैविटी से और इंटरसेल्यूलर स्पेसेस से। क्यों? क्योंकि लीफ के अंदर यहाँ पे वाटर वेपर्स ज़्यादा होते हैं, ठीक है, और लीफ के बाहर वाटर वेपर्स कम होते हैं, तो डायरेक्टली यहाँ पे डिफ्यूजन हो जाता है किसका? वाटर वेपर्स का। अब देखो स्टोमेटस के थ्रू अलग से वाटर वेपोरेट हो रहा था, ठीक है, साथ ही साथ लीफ के सरफेस के थ्रू अलग से वाटर का डिफ्यूजन हो रहा है। तो अल्टीमेटली जो लीफ के इस वाले एरिया में, ठीक है, कह सकते हैं वाटर कॉलम के बाहर वाले एरिया में वाटर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा कम हो जाता है या डिक्रीज कर जाता है। अब इस वजह से क्या होगा, अपना जो वाटर है वो मूव करेगा कहाँ से, जाइलम से इस लीफ वाले एरिया में। क्यों? क्योंकि वाटर पोटेंशियल जो है अपना किसके अंदर, जाइलम के अंदर, ये हाई है क्योंकि वहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स ज़्यादा है, तो अल्टीमेटली वाटर यहाँ से यहाँ पे मूव करेगा। तो बेसिकली इस पूरे प्रोसेस की वजह से, ये पूरे ट्रांसपिरेशन की वजह से क्या हुआ, एक पुल क्रिएट हुआ। किस वजह से? वाटर पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से, ठीक है, जिसने जाइलम कॉलम में से, या कह सकते हैं जाइलम के अंदर से वाटर को कहाँ मूव करवाया, बाहर मूव करवाया। अब ये पूरा पुल कहाँ तक जाएगा, नीचे तक जाएगा, क्योंकि अब इसको हम दूसरे डायग्राम में समझेंगे। अब एक बात समझो, एक बड़ी सी ट्यूब है, ठीक है, ट्यूब के ऊपर आपने क्या करा, हल्का सा पानी सक करा। अब जब आप सक करेंगे तो पूरे का पूरा वाटर कॉलम ऊपर की तरफ मूव करेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वाटर कॉलम ब्रेक भी नहीं कर रहा है, क्योंकि उसके अंदर कोहेशन है, टेंशन है, सरफेस टेंशन वाली प्रॉपर्टीज हैं। तो पूरा का पूरा वाटर कॉलम जो है वो थिन ट्यूब के थ्रू कहाँ पे आ जाएगा, ऊपर की साइड आ जाएगा। और सबसे नीचे वाली साइड में आपको फिर से पता है वहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स की कमी हो जाएगी, ठीक है। और ट्यूब के सबसे नीचे वाली साइड में फिर से वाटर मॉलिक्यूल्स की कम होगी, और बाहर आपको पता है सॉइल के अंदर वाटर ज़्यादा प्रेजेंट है, तो फिर से अपने वाटर जो है वो डिफ्यूज़ करके कहाँ पे आ जाएगा, along the concentration gradient xylem के सबसे नीचे वाले पोर्शन में, ठीक है। और we can say with the help of root pressure अपना वाटर जो है फिर से जाइलम के नीचे वाले पोर्शन में आ जाएगा। तो ऐसे ये पूरा पूरा अपना ट्रांसपोर्ट होता है किसका, वाटर्स का, फ्रॉम रूट टू लीफ। अब देखो हमारे कुछ साइंटिस्ट थे, उन्होंने मेजरमेंट किया किसका, इस ट्रांसपिरेशन पुल की फोर्स का। तो ये फोर्स इतना ज़्यादा होता है कि जाइलम साइज्ड कॉलम को पुल कर सकता है ओवर 130 मीटर्स हाई, ठीक है। जो ट्रांसपिरेशन से ये पुल जनरेट जो होता है या फोर्स जनरेट जो होता है, एक स्मॉल जाइलम साइज्ड कॉलम को पुल कर सकता है अप टू 130 मीटर्स हाई। तो अब ये थोड़ा हमने समझ लिया है, इसकी थोड़ा अच्छे से समझते हैं with help of other diagram. तो यहाँ पे आप ये वाला डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पे एरोस जो हैं ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि इनके थ्रू वाटर जो है अपना बाहर जा रहा है। तो ये क्यूटिकल दिखा रखा है, क्यूटिकल से डायरेक्टली अपने वाटर वेपर्स जो है एटमॉस्फेयर में डिफ्यूज़ कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वाटर में, सॉरी एटमॉस्फेयर में वाटर कम है, वाटर वेपर्स कम है, और यहाँ पे वाटर वेपर्स ज़्यादा है। और यहाँ पे भी आप देखो डिफ्यूजन हो रहा है किसके थ्रू, स्टोमेटास के थ्रू। ये अपना स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन भी हो रहा है, तो इंटरसेलुलर स्पेसेस से भी हो रहा है, स्टोमेटा से भी हो रहा है। अब इस फिल्म के यहाँ से जाने से क्या हो रहा है, ये एरोस दिखा रखे हैं, ठीक है। ये है अपना जाइलम, तो जाइलम से वाटर आ जाता है इन कैविटीज़ में, तो पूरा का पूरा कॉलम जो है वो लिफ्ट अप कर जाता है, किस वजह से, ट्रांसपिरेशन पुल की वजह से। आते हैं हम नीचे वाले डायग्राम पे, इस डायग्राम से I guess आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे ये है अपना लीफ, ठीक है, ये रहा स्टोमेटा। अभी आप कुछ भी मत देखो, मान लो कि डिफ्यूजन वगैरह कुछ नहीं हो रहा, आप बस ये समझ लो कि स्टोमेटास के थ्रू क्या हो रहा है, वाटर निकल रहा है, ठीक है, ये वाटर यहाँ से निकल रहा है। अब है क्या बात कि जो वाटर है वो कंटिन्यूस है, या वाटर की फिल्म जो कंटिन्यूस है किसके साथ, जाइलम के साथ। ये पूरा जाइलम का ट्यूब है, ठीक है, तो जाइलम के साथ कंटिन्यूस है। जैसे ही यहाँ पे वाटर की कमी होगी, that means कि यहाँ पे क्या डेवलप कर जाएगा, नेगेटिव वाटर पोटेंशियल, ठीक है, नेगेटिव वाटर पोटेंशियल डेवलप हुआ। अब जाइलम के अंदर यहाँ पे वाटर प्रेजेंट है, दैट मीन्स कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है वाटर पोटेंशियल पॉजिटिव। तो वाटर आपको पता है मूव करता है फ्रॉम हायर वाटर पोटेंशियल से lower water potential. That means कि वाटर अपना जाइलम से मूव करेगा कहाँ पे, इस इंटरसेलुलर स्पेसेस वाले रीजन में, ठीक है। तो पूरा का पूरा जो एंटायर कॉलम आप देख रहे हैं ये पूरा का पूरा ऊपर शिफ्ट कर जाएगा। यहाँ से पूरा का पूरा अगर कॉलम अपना यहाँ तक है, मानते हैं कि अपना सबसे पहले कॉलम जो था वो इस वाले रीजन तक का था, ठीक है। अब कॉलम जो है किस वजह से, ट्रांसपिरेशन की वजह से ऊपर शिफ्ट कर गया है और कॉलम पहुंच गया अब यहाँ पे। इसको हम इरेज कर देते हैं। अब होगा क्या कि इस रीजन में यहाँ पे फिर से वाटर पोटेंशियल कम हो गया अपना, ठीक है, यहाँ पे फिर से वाटर पोटेंशियल नेगेटिव हो गया। अब यहाँ पे नेगेटिव है तो अब यहाँ पे जो वाटर प्रेजेंट होगा यानी कि अपने एंडोडर्मिस वाले रीजन में, वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जब नेगेटिव होगा तो अपना जो कॉर्टेक्स वाले रीजन में था वाटर वो एंडोडर्मिस में आ जाएगा। अल्टीमेटली अपना जो ये नेगेटिव वाटर पोटेंशियल है वो कहाँ तक क्रिएट हो जाएगा, रूट तक, ठीक है। फिर आपको पता है कि बाहर वाटर प्रेजेंट है ही, तो वाटर जो है अपना वो मूव कर जाएगा या डिफ्यूज कर जाएगा किसके अंदर, रूट्स के अंदर पैसिवली, ठीक है। अब रूट्स के अंदर आएगा यानी कि यहाँ पे वाटर पोटेंशियल जो था अपना फिर से नॉर्मल हो गया। अब फिर से ट्रांसपिरेशन होगा, फिर से कॉलम शिफ्ट होगा, फिर से यहाँ पे नेगेटिव वाटर पोटेंशियल। तो ऐसे ये साइकिल अपनी कॉन्टिन्यूस होती रहती है। तो I guess अब कोई भी डाउट नहीं है कि ट्रांसपिरेशन कैसे हेल्प कर रहा है वाटर के मूवमेंट में, ठीक है। और कुछ रोल यहाँ पे किसका होता है, रूट प्रेशर का भी होता है। जैसे ही नेगेटिव पोटेंशियल यहाँ पे क्रिएट हुआ, अपना आपको पता है कि आयंस जो होते हैं उनका ट्रांसपोर्ट हमने बताया था मैक्सिममली कैसे होता है, एक्टिवली होता है। तो आयंस को यहाँ पे कैसे ट्रांसपोर्ट कर देते हैं, एक्टिवली, जिस वजह से अपना वाटर जो होता है वो पैसिवली डिफ्यूज कर जाता है। क्यों? क्योंकि आयंस के यहाँ पे आने की वजह से वाटर पोटेंशियल डिक्रीज कर जाता है। हमने पढ़ा था कि अगर हम सोल्यूट ऐड करते हैं किसी भी सॉल्वेंट के अंदर तो वाटर पोटेंशियल डिक्रीज करता है, तो फिर अपना जो वाटर होता है पैसिवली रूट के बाहर से डिफ्यूज कर जाता है, कहाँ पे, जाइलम कॉलम के अंदर। तो बेसिकली दोनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ट्रांसपिरेशन पुल भी और रूट प्रेशर भी। मेजर रोल जो है वो किसका है, वो है ट्रांसपिरेशन का। तो ये थी अपनी cohesion, tension, transpiration pull theory. Next अब हम स्टडी करेंगे कि जो ट्रांसपिरेशन हो रहा है, देखो मैक्सिमम तो यहाँ पे वाटर का लॉस ही हो रहा है, लेकिन स्टिल ये इंपॉर्टेंट क्यों है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये हो गई कि इसके थ्रू क्या हो रहा है, फोटोसिंथेसिस के लिए वाटर जा रहा है, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पे लिख रखा है सप्लाईज वाटर फॉर फोटोसिंथेसिस। दूसरा, ट्रांसपिरेशन पुल जो होता है वो क्या करता है, क्रिएट करता है फोर्स, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, एब्जॉर्प्शन हो रहा है, साथ ही साथ ट्रांसपोर्ट होता है वाटर एंड मिनरल्स का।
ठीक है। और फिर यहाँ पे देखो ये तो ऊपर वाटर की बात कर दी, अब ये कह रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट करता है minerals from soil to all parts of plant. तो अभी हम नीचे पढ़ेंगे कि अपटेक जो होता है मिनरल्स का और उसका भी ट्रांसपोर्ट किस वजह से होता है, ट्रांसपिरेशन की वजह से ही होता है। दूसरा, ट्रांसपिरेशन जो होता है वो लीफ के सरफेस को कूल डाउन करने में भी हेल्प करता है। कैसे? बाय इवेपोरेटिव कूलिंग, क्योंकि आपको पता है कि लीफ की सरफेस पर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है तो उसका टेम्परेचर जो होता है बेसिकली नॉर्मल रखने में किसका काम होता है, ट्रांसपिरेशन का, ठीक है। और ये मेंटेन करता है क्या, shape and size of the cell by keeping cell turgid. तो ट्रांसपिरेशन जो होता है उस वजह से सेल के अंदर हमेशा वाटर रहता है लीफ के सेल्स में मोस्टली, ठीक है। ये आप देखते भी हैं कि कॉर्टिकल सेल्स के थ्रू भी और वी कैन से एंडोडर्मिस के थ्रू, जाइलम के थ्रू पूरा वाटर ट्रांसपोर्ट होके जा रहा है ऊपर तक। तो आई गेस सारे सेल्स जिस जो रूट में पड़ते हैं वो टर्जिड रहते हैं और उनका शेप और साइज मेंटेन रहता है। इसलिए ट्रांसपिरेशन अपना क्या होता है, एक नेसेसरी ईविल। क्यों? क्योंकि बेसिकली यहाँ पे हो तो पूरा रहा है वाटर लॉस। हमने बोला था कि वन परसेंट वाटर ही यूज होता है फोटोसिंथेसिस में, तो बाकी का वाटर तो यहाँ पे लॉस हो ही रहा है, लेकिन इस वाटर लॉस की वजह से क्या हो रहा है, एक पुल क्रिएट हो रहा है जो हेल्प करता है हमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ में। इसलिए अपना ये क्या है, एक नेसेसरी ईविल है। ओके, एग्जाम में क्वेश्चन आया भी है कि नेसेसरी ईविल किसको कहते हैं। आगे मूव करते हैं। देखो ये अपने चारों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट थे, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे बस वही बता रखा है कि फोटोसिंथेसिस के लिए वाटर बहुत ज़रूरी होता है। ओके, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट भी क्या, बेसिकली इन्फॉर्मेशन दे रखी है यहाँ पे कि अपने प्लांट जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक सी फोर और एक सी थ्री। ये हम आगे वाले चैप्टर्स में स्टडी करेंगे कि सी फोर प्लांट कौन से होते हैं, सी थ्री प्लांट्स कौन से होते हैं। तो अभी बस आप ये समझ लो कि प्लांट्स जो होते हैं अपने दो टाइप के होते हैं। C four plants, sorry C four plants जो होते हैं अपने, ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, ठीक है, compare to C three plants. किस टर्म में, in term of fixing carbon dioxide और we can say in term of doing photosynthesis. तो सी फोर प्लांट लूज करते हैं कितना water, almost half water as compare to C three plants for same amount of C two fix, C O two fixed. यानी कि फोटोसिंथेसिस करने के लिए जितना पानी चाहिए होता है किसको, सी फोर प्लांट्स को, वो कितना होता है, ऑलमोस्ट हाफ होता है of C four plants, half of sorry C three plants. तो कहीं ना कहीं ज़्यादा एफिशिएंट है। अब क्योंकि ये ज़्यादा एफिशिएंट है, कम पानी चाहिए, तो कह सकते हैं कि इनके अंदर ट्रांसपिरेशन भी कम होता है। ओके, तो ये हम नेक्स्ट वाले चैप्टर में फोटोसिंथेसिस में स्टडी करेंगे कि सी फोर प्लांट्स और सी थ्री प्लांट्स में ऐसे कौन-कौन से करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो अब हमने वाटर का अपटेक पढ़ लिया, ठीक है। यहाँ पे आता है अपटेक ऑफ मिनरल आयंस। फिर हम स्टडी करेंगे क्या कि उसका ट्रांसपोर्ट कैसे होता है। बहुत ही ईजी है, हमने चार पांच बारी बता भी दिया है कि जो मिनरल आयंस होते हैं मोस्टली इनका अपटेक जो होता है वो कैसे होता है, बाय एक्टिव अब्जॉर्प्शन। क्यों एक्टिव अब्जॉर्प्शन होता है यहाँ पे, तो उसके दो रीज़न है जो आपको याद रखने हैं। सबसे पहली बात, मिनरल्स जो होते हैं अपने सॉइल के अंदर वो प्रेजेंट होते हैं कैसे, एज चार्ज्ड पार्टिकल्स और वी कैन से आयंस।
तो वो सेल मेम्ब्रेन के थ्रू मूव नहीं कर सकते, क्योंकि हमने कहा था सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो सेलेक्टिवली परमेबल होती है, ठीक है, वाटर को इजीली मूव करने देती है, बाकी सारे आयंस को इजीली मूव नहीं करने देती। तो उनका क्या होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, यानी कि जो अपनी प्रोटीन्स होती हैं, कैरियर प्रोटीन्स जो होती हैं सेल मेम्ब्रेन के अंदर, उसके थ्रू उनका ट्रांसपोर्ट होता है। दूसरी और, और इंपॉर्टेंट बात क्या कि जो कंसंट्रेशन होती है मिनरल्स की वो सॉइल के अंदर कम होती है कंपेयर टू रूट, ठीक है। अब बेसिकली कह सकते हैं कि यहाँ पे अपना ये रूट हो गया, इसके अंदर मिनरल्स का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, ठीक है, और बाहर जो है कंसंट्रेशन कम है। तो अब जब अगेंस्ट कंसंट्रेशन ट्रांसपोर्ट होता है तो हमें पता है इसको हम क्या कहते हैं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट कहते हैं, ठीक है। इसलिए रूट्स के अंदर हमेशा क्या होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है। और यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है फिर किसकी, एनर्जी की, किस फॉर्म में, एटीपी के फॉर्म में। अब नेक्स्ट पॉइंट में इन्होंने क्या कह रखा है, देखो कि जब ये एक्टिव अपटेक होता है किसका, आयंस का, तो ये पार्शियली रिस्पॉन्सिबल भी होता है किसके लिए, वाटर पोटेंशियल ग्रेडियंट के लिए। ये चीज़ भी हमने एक्सप्लेन करी थी ऊपर कि जैसे ही मान लो यहाँ पे अपना ये रूट है, इसके अंदर अपने आयंस चले जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे अपने आयंस एंटर कर गए, तो यहाँ पे वाटर पोटेंशियल क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। क्यों? क्योंकि सॉल्यूट्स के आने से वाटर पोटेंशियल डिक्रीज करता है और बाहर जो है वाटर पोटेंशियल ज़्यादा है। तो हम कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच में, रूट्स के बीच में और सॉइल के बीच में क्या क्रिएट हो गया, वाटर पोटेंशियल ग्रेडियंट क्रिएट हो गया। और फिर वाटर जो होते हैं अपने passively from soil to move कर जाते हैं किसके, रूट्स के अंदर, ठीक है। आगे यही कह रखा है कि therefore uptake of water by osmosis और we can say diffusion. Next आगे मूव करते हैं, ये कह रहा है कि कुछ आयंस मूव करते हैं एपिडर्मल सेल्स में पैसिवली, तो कुछ का पैसिवली भी होता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द आयंस, आपको हमेशा याद रखना है कि आयंस का एब्जॉर्प्शन मोस्टली कैसा होगा, एक्टिवली होगा, और वाटर के केस में अपोजिट होता है, वाटर का कैसा होता है, मोस्टली पैसिव। अब देखो हमने पढ़ा था कि एक्टिव और पैसिव, सॉरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट होने के लिए कुछ मेम्ब्रेन प्रोटीन्स का रिक्वायरमेंट होता है, तो यहाँ पे यही कह रहा है कि स्पेसिफिक प्रोटीन्स प्रेजेंट होती हैं किसके अंदर, membranes of root hair cells, जो एक्टिवली पंप करती हैं, यानी कि एटीपी का यूज़ करके पंप करती हैं इन आयंस को, कहाँ से, सॉइल से साइटोप्लाज्म ऑफ एपिडर्मल सेल्स, ठीक है। ऐसे ही ये कंटिन्यूसली पंप होते हुए जाते हैं, पहुँचते हैं कहाँ तक, एंडोडर्मल सेल्स तक। तो एंडोडर्मल सेल्स जो होता है बेसिकली अपना, वो क्या होता है, कंट्रोल पॉइंट होता है। क्यों? क्योंकि ये अलाउ करता है कुछ सॉल्यूट्स को पास करने देता है खुद के थ्रू, लेकिन कुछ को पास करने नहीं देता, ठीक है। इसके पास भी ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स होती हैं, तो हमने ये भी पढ़ा था कि अपना जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है वो सेलेक्टिवली परमेबल होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर प्रोटीन्स प्रेजेंट है, मेम्ब्रेन प्रोटीन्स हैं, तो अलाउ करती हैं कुछ सॉल्यूट्स को पास करने देती हैं, कुछ को नहीं पास करने देती है। दैट मीन्स कि कैसा है वो, सेलेक्टिवली परमेबल है। तो ऐसे ही एंडोडर्मल सेल्स जो होते हैं वो सिर्फ उन्हीं सॉल्यूट्स को पास करने देते हैं जिसकी ज़रूरत होती है, ठीक है। और यहाँ पे क्या करा जाता है, एडजस्ट करा जाता था quality and type of solutes जो रीच करते हैं जाइलम में। तो एग्जाम में सिंपल सा क्वेश्चन आएगा कि प्लांट के अंदर कहाँ पे क्वालिटी और टाइप ऑफ सॉल्यूट्स एडजस्ट करी जाती है, तो आंसर क्या हो जाएगा अपना, एंडोडर्मल सेल्स।
Okay, last but important point, हमने पढ़ा था कि एंडोडर्मिस के अंदर प्रेजेंट होती हैं क्या, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स जो बनी होती है सुबरिन की, ठीक है। तो ये सिर्फ ट्रांसपोर्ट करता है एंडोडर्मिस अपना सॉल्यूट्स एक डायरेक्शन में एक्टिवली, यानी कि एक बार ही इसने सॉल्यूट भेज दिया कहाँ पे, जाइलम के अंदर, तो वहाँ से सॉल्यूट वापस नहीं आ सकता, ठीक है। तो अल्टीमेटली यही रीज़न है कि रूट प्रेशर जो है वो जाइलम के अंदर डेवलप होता है। अब देखो सॉल्यूट्स वापस चले गए, वापस वो आ नहीं सकते, अंदर क्या होगा, जाइलम के अंदर वाटर पोटेंशियल डिक्रीज कर जाएगा और बाहर वाटर पोटेंशियल ज़्यादा है ही, तो पानी जो है वो खींचा चला जाएगा और पहुंच जाएगा कहाँ पे, जाइलम के अंदर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एंडोडर्मल सेल्स भी जो होते हैं ये पार्टिसिपेट करते हैं किसके अंदर, रूट प्रेशर जनरेशन में। तो ये हो गया अपना अपटेक ऑफ मिनरल्स। अब लास्ट इसमें पोर्शन बचा है ट्रांसलोकेशन ऑफ मिनरल्स। तो अब हमने कोहेशन टेंशन अपनी थ्योरी पढ़ी ली थी। जैसे ही ये जाइलम के अंदर पहुंचेगा इसका ट्रांसलोकेशन किसके थ्रू हो जाएगा, अपना ट्रांसपिरेशन स्ट्रीम के थ्रू। सिंपल। अब सेम पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझाने की जरूरत नहीं है कि हाँ भाई पहले जाएंगे वाटर के अंदर मिक्स करेंगे और वाटर कॉलम के साथ पूरा ट्रांसपोर्ट होंगे। आपको पता ही है कि अब क्या होगा, यहाँ पे सेम ट्रांसपिरेशन पुल वाला मेथड लगेगा और मिनरल्स जो होंगे वो पहुँच जाएंगे टू अपने लीव्स एंड वेरियस पार्ट्स। तो ये क्या कह रखा है, the chief sinks of minerals. Sinks क्या होते हैं, जो मिनरल्स को करते हैं यूटिलाइज, ठीक है। तो मिनरल यूजर्स लिख सकते हैं आप। तो मेन मिनरल यूजर्स कौन से होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है हमसे कि ऐसे रीजन बताओ जहाँ पे मिनरल्स का रिक्वायरमेंट बहुत होता है। तो ग्रोइंग रीजन्स हो गया, ठीक है, ग्रोइंग रीजन्स ऑफ प्लांट्स जैसे कि एपिकल मेरिस्टम हो गया, लेटरल मेरिस्टम्स हो गए, young leaves, developing fruits, seeds और स्टोरेज ऑर्गन्स। इन सब जगह पे मिनरल्स का रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होता है और ये मेन यूजर्स होते हैं। अनलोडिंग जो होता है मिनरल्स का वेन पे, वो भी कैसे करता है, through diffusion and active uptake by these cells. तो बेसिकली उन सेल्स के अंदर भी अब क्या होता है, मिनरल कंटेंट ज़्यादा होता है, तो उनके अंदर भी जाइलम से एक्टिवली पंप किया जाते हैं मिनरल्स। हालांकि हमने वाटर के केस में क्या देखा था कि वो पैसिवली जा रहा था, तो वाटर का ट्रांसपोर्ट हमेशा पैसिवली होता है, मिनरल्स का हमेशा एक्टिवली होता है। अब मिनरल साइंस जो होते हैं दे आर फ्रीक्वेंटली रीमोबिलाइज्ड, यानी कि इनको मूव किया जा सकता है, ठीक है। और स्पेशली कब मूव करते हैं, जब कोई ओल्डर पार्ट की डेथ हो रही होती है तो उसको मूव कर देते हैं फ्रॉम ओल्डर पार्ट और ट्रांसफर कर देते हैं टू यंगर लीव्स, ठीक है। सिमिलरली अगर कोई लीफ फॉल कर रही तो इन मिनरल्स को रीमोबिलाइज कर दिया जाएगा कहाँ पे, अदर पार्ट्स में। इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है कि एलिमेंट्स जो रीडली मोबिलाइज्ड होते हैं वो कौन-कौन से हैं, तो फॉस्फोरस, ओके, यहाँ पे लिखा भी हुआ है sulphur, nitrogen and last is potassium. तो ये सारे अपने मिनरल्स जो होते हैं रीडली मोबिलाइज हो जाते हैं, ईजिली मूव कर दिया जाते हैं। लेकिन सब्सटेंसेस लाइक कैल्शियम जो क्या बनाते हैं, स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। बेसिकली कैल्शियम क्या बनाते हैं, बॉडी फॉर्म करते हैं, या स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है, तो इनका ट्रांसलोकेशन नहीं हो पाता, इनका रिमोबिलाइजेशन नहीं हो पाता, तो अल्टीमेटली ये उसी डेड पार्ट के साथ चले जाते हैं। ओके, लास्ट पैराग्राफ जो कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें दे रखा है कि जब हम एनालिसिस करते हैं जाइलम सैप का और we can say xylem exudate का, तो हम क्या देखते हैं कि उसके अंदर नाइट्रोजन जो है वो ट्रैवल करता है कैसे, इनऑर्गेनिक आयंस के फॉर्म में, लेकिन मोस्ट ऑफ नाइट्रोजन कैरी करा जाता है किसमें, ऑर्गेनिक फॉर्म जैसे कि amino acid and related amino compounds. अब अगर जाइलम के बारे में ध्यान से हमने पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो आपको याद होगा हमने बोला था कि ये सिर्फ ट्रांसपोर्ट करता है क्या, वाटर, मिनरल्स, ठीक है, यानी कि इनऑर्गेनिक सॉल्यूट्स और हार्मोन्स। लेकिन यहाँ पे आप क्या कह रहे हैं कि नाइट्रोजन जो है उसका ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, अमीनो एसिड फॉर्म में, और अमीनो एसिड कैसा है अपना, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। दैट मीन्स कि जाइलम में some amount of organic solute is also transported. Okay, बाकी फास्फोरस एंड सल्फर ये भी कैरी किए जाते हैं किसमें, एज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है। ऊपर से जब ट्रांसपोर्ट हो रहा होता है तब जाइलम और फ्लोएम का ट्रांसपोर्ट होता है, तो हम देखेंगे कि कुछ अमाउंट, कुछ मटेरियल इन दोनों के बीच में क्या होता है, एक्सचेंज हो जाता है, ठीक है, जिस वजह से कह सकते हैं कि जाइलम के अंदर फ्लोएम का कंपोनेंट आ जाता है थोड़ा सा, ठीक है, और जाइलम का किस में चले जाता है, फ्लोएम में चले जाता है। तो हम कह सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि अपना जाइलम सिर्फ इनऑर्गेनिक सॉल्यूट्स ही ट्रांसपोर्ट करता है, थोड़ा परसेंटेज उसके अंदर ऑर्गेनिक सॉल्यूट्स का भी होता है, ठीक है। उसी तरह फ्लोएम, फ्लोएम के लिए क्या बोला है कि वो हमेशा ऑर्गेनिक सॉल्यूट्स को ट्रांसपोर्ट करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे कि हमने यहाँ पे बोला कि exchange of material does takes place between xylem and phloem, तो उसके अंदर जाइलम से कुछ इनऑर्गेनिक सॉल्यूट्स भी चले जाते हैं और वो भी कहीं ना कहीं इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे होता है अपना ये पार्ट कंप्लीट। लास्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे कि फ्लोएम का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है from source to sink, okay, और उसके बाद देखेंगे कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। Thank you so much.